हेलो, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। Myra Life Journey Vlog में आपका स्वागत है। तो किचन से जुड़ा Vlog है और देखिए कि क्या टिप्स आपको बताती हूँ जो आपके कुकिंग बनाते समय आपके लिए यूज़फुल होंगी। तो चलिए Vlog को स्टार्ट करते हैं। अगर Vlog पसंद आता है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और वीडियो को शेयर कीजिए फ्रेंड रिलेटिव्स तक और Vlog को कंटिन्यू देखिए, तभी आपको टिप्स क्या-क्या है ये आपको समझ में आएगा। तो Vlog को करते हैं शुरू। टिप्स नंबर वन, जब भी आप बैगन काटे तो उसे पहले साफ़ कर लीजिए, पानी से धो लीजिए और फिर एक पतीले में या एक बर्तन में पानी लेकर जो कटे हुए बैगन है वह उसमें डालें। अगर आप कटे हुए बैगन ऐसे ही रखेंगे तो वह काले पड़ने लगेंगे। यह थी tips number one. Tips number two, अगर आप आलू भी काटते हैं तो आलू का छिलका निकालने के बाद आप उसे तुरंत पानी में भिगो कर रखिए आलू को, आलू के टुकड़ों को या फिर आलू को, इससे आलू काले नहीं पड़ेंगे। टिप्स नंबर तीन, अगर आप कोई भी सब्जी जल्दी पकाना चाहते हैं तो अगर आप प्याज डालते हैं, प्याज डालने के बाद आप आपको लगता है कि प्याज जल्दी पके या मसाले जल्दी पके तो आप तुरंत उसमें नमक ऐड कीजिए। जो भी आप स्वाद अनुसार नमक डालते हैं तो का प्याज डालने के बाद तुरंत आप मसालों के बाद उसमें नमक डालिए। इससे मसाले जल्दी पकेंगे और रेसिपी जल्दी से पकने में मदद होगी। टिप्स नंबर चार, अगर आप आटा गूंथते हैं तो आटे को नॉर्मल गूंथ कर रख दीजिए दस मिनट के बाद अपने आप आटा नरम हो जाएगा और रोटियां अच्छी बनेंगी। आपको तेल भी डालने की ज़रूरत नहीं है या फिर बहुत सारा गूंथते बैठने की ज़रूरत नहीं है। आप नॉर्मल आटा गूंथिए और 10 या 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दिए, आटा अपने आप नरम हो जाएगा। टिप्स नंबर फाइव, अगर आप रेसिपी बनाते हैं तो रेसिपी बनाने से पहले जो भी आपके मसाले हैं, मसाला दानी है या मसाला जो भी आप बॉक्स में रखते हैं, उन मसालों को पहले ही निकाल कर रख लीजिए ताकि आपका समय बच सके। टिप्स नंबर सिक्स, अगर आप सब्जियां लाते हैं तो तुरंत फ्रिज में वैसे ही ना रखें, बल्कि उनको धोकर सूखने दें, फिर आपके फ्रिज में आप उसे स्टोर कर सकते हैं। इससे सब्जियां बहुत लंबे समय तक टिकेगी और फ्रेश रहेगी। और अगर आप तुरंत सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो उसे अगर आप धोते भी नहीं हैं, वैसे ही काट कर डालते हैं तो भी आ, आपका उसमें समय बचेगा। टिप्स नंबर सेवन, अगर आप हरा धनिया लाते हैं, मिर्ची लाते हैं तो एक बॉक्स में, एक डब्बे में उसे तोड़ कर रख दीजिए। अगर हरी मिर्ची लाते हैं तो हरी मिर्ची की डंठल निकाल लीजिए। अगर आप डंठल के सहित हरी मिर्ची फ्रिज में स्टोर करेंगे तो वह लाल पड़ने लगेंगी। टिप्स नंबर नाइन, उसी प्रकार कड़ी पत्ता भी आप धोकर सुखा लीजिए और एक डब्बे में उसे पैक कर लीजिए, ताकि आपको जब भी डालना हो तो तुरंत आप उस कड़ी पत्ते का यूज़ रेसिपी बनाते समय कर सकते हैं। तो ये थे कुछ टिप्स जो आपके किचन में और रेसिपी में आपको बहुत उपयोगी होगी, यूज़फुल होंगे और आपको मदद होगी जल्दी जल्दी रेसिपी बनाने में और आपके समय की भी बचत होगी। तो यह Vlog कैसा लगा, यूज़फुल होगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नए Vlog में, तब तक के लिए अपना अपने परिवार का ध्यान रखिए। Take care, bye, thank you.